Harleen ne Kaan pakad kar सॉरी बोला और सभी लोगों से माफ़ी मांगी। जी हाँ दोस्तों, आने वाले एपिसोड में आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे हरलीन जो है वो अपने नानू और बाकी घर वालों के सामने जाती है, उनको डंडा देती है और कहती है कि अगर मैंने गलती की है, मुझे पता है, तो मुझे डंडे से मारो और मैं कान पकड़कर अपने उठक बैठक करूँगी और जब तक आप लोग माफ़ नहीं करोगे तब तक मैं उठक बैठक करती ही रहूँगी। मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है और अब मैं चाहती हूँ कि मैं अपने परिवार को खुश देखूँ और नेहमत को भी खुश देखूँ। तो यहाँ पे जो हरलीन के नानू हैं वो कहीं ना कहीं पिघल जाते हैं और हरलीन को यहाँ पे माफ़ कर देते हैं। दोस्तों ये सारी चीज़ें आने वाले एपिसोड में देखने को मिलेगी।